जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो। जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो। किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो। आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज की अपनी ये Jeet Batch की Class रहेगी, बड़े इंपॉर्टेंट चाहे वो Delhi Police का हो और अपना Army का, agniveer का जो न्यू बैच है, और Army वाले जो न्यू बैच वाले जो एमएस की तैयारी भी करें उनके लिए भी इंपॉर्टेंट Class रहेगी आपकी जो Science की Class. तो बिना किसी देरी के Class का आगाज करेंगे। आज की Class में जिसमें सबसे बात करेंगे महत्वपूर्ण तथ्यों की। किसकी बात करेंगे? महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करेंगे, जिसमें आज के इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर वाइज रहेंगे। तो एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर कर दीजिए। महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करेंगे। महत्वपूर्ण तथ्यों में बात करते हैं सबसे पहले एक्सरे की। किसकी बात करें? एक्सरे की बात करते हैं। तो एक्सरे में क्या होता है, इसकी सबसे बात जो अभी तक एग्जाम में पूछे गए, चाहे वो Delhi Police का हो, चाहे Army का हो, चाहे आपके Delhi Police, चाहे chsl, चाहे SSCGD, जो भी आज तक एग्जाम में क्वेश्चन जो आपको पूछे गए वो सारे के सारे आज इसमें कंप्लीट करवाएंगे। बात करें एक्सरे की। एक्सरे की बात करते हैं तो एक्सरे की खोज किसने की थी, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया आपकी Army में। तो एक्सरे की खोज किसने की थी? मेरे शेर डब्ल्यू के रोंटजन ने खोज की थी, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं शरीर के आंतरिक अस्थियों के चित्र खींचे जाते हैं कि शरीर के जो आंतरिक चित्र है, जैसे हड्डी हो जाती है, किसी की हड्डी फ्रैक्चर हो जाती है या हड्डी टूट जाती है, तो उसका पता कैसे लगाया जाता है? एक्सरे से पता लगाया जाता है। तो इससे रिलेटेड जो Army में अभी तक क्वेश्चन पूछा गया है वो खोज का पूछा गया था। तो क्या एक्सरे की किरणों की खोज किसने की थी? एक्स किरणों की डब्ल्यू के रोंटजन ने की थी। और शरीर के आंतरिक अस्थियों का जो चित्र खींचा जाता है इसमें एक्सरे से, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे की बात करेंगे। बिल्कुल अब आगे की बात करेंगे सीटी स्कैन। अब सीटी स्कैन क्या होता है ये भी एक बार देख लेते हैं। सीटी स्कैन का आविष्कार किसने किया था? जेफरी हाउंसडसफील्ड ने। किसने? जेफरी हाउंसडसफील्ड ने आपके सीटी स्कैन की खोज की थी। बात करेंगे शरीर के अंग के बहुआयामी चित्र एक्सरे फिल्म पर बनाए जाते हैं, ठीक है, बिल्कुल। इसके वो बात तो करते हैं, इसमें जो उपकरण होता है, क्या उपकरण, तो उपकरण की बात करते हैं तो विद्युत चुंबकीय किरणें का प्रयोग किया जाता है। इसमें किसका प्रयोग किया जाता है? विद्युत चुंबकीय किरणें का इसमें प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा बात करते हैं आगे अल्ट्रासोनोग्राफी की। इसकी बात करते हैं अल्ट्रासोनोग्राफी की, इसके आगे बात करेंगे अल्ट्रासोनोग्राफी। इसका प्रयोग किसमें किया जाता है? इसका उपयोग जैसे पराश्रव्य तरंगें होती है, किसका? पराश्रव्य तरंगें।
पराश्रव्य तरंगें हैं वो उपकरण के रूप में काम में ली जाती है, उपकरण के रूप में पराश्रव्य तरंगें इसमें काम में ली जाती है। और इस उपकरण का उपयोग शरीर में जो गांठें होती है, शरीर में जो गांठें मान लो या सूजन मान लो, तो कहीं लग जाने पे भी जो सूजन आ जाती है, सूजन के अलावा शरीर में कहीं गांठ आ जाती है, गांठ हो जाती है, या रोग एवं लिंगोसिस या, या जो आपके रोग हो जाते हैं या शिशु लिंग से, इन आदि के लिए आपके अल्ट्रासोनोग्राफी की जाती है, सबका इनका पता लगाने के लिए, ठीक है। इसके साथ में लिखते जाइए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसका उपकरण पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है और इसके अलावा इस उपकरण में जो शरीर में गांठें, सूजन, रोग एवं लिंग शिशु का पता लगाने में किया जाता है, ठीक है सर, बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर आगे की बात करेंगे। इसके अलावा बात करते हैं लेजर की। किसकी बात करते हैं? लेजर की, या आपके इसे, इसे इंग्लिश में भी लेजर ही बोला जाता है, लेजर। अब लेजर की बात कर लेते हैं। लेजर क्या होता है सर कि लेजर में इसका पूरा नाम देखा जाए तो लाइट एम्पलीफिकेशन होता है। क्या होता है? लाइट एम्पलीफिकेशन। वैसे अगर इसे पूरा नाम होता है L A S E R laser, जिसे light amplification by stimulated machine of light amplification of module amplification by stimulated emission of radiation, of radiation, ये इसका होता है पूरा नाम। और इसे laser L A S E R इसका पूरा नाम होता है light amplification by stimulated emission of radiation इसका पूरा नाम होता है, ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा बात करते हैं इसकी खोज की। इसकी खोज की बात करते हैं तो खोज किसने की थी? थियोडर मेमे ने।
थियोडोर मेमे ने इसकी खोज की थी। किसकी? लेजर की। किसकी? लेजर की खोज की थी। इसके अलावा बात करते हैं इसका उपयोग, लेजर का उपयोग किसमें किया जाता है, इसके बारे में एक बार अध्ययन कर लेते हैं सर, बिल्कुल कर लेते हैं एक बार, साथ में लिखते जाइए बिल्कुल सर, क्योंकि आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। जो अभी तक एग्जाम में पूछे गए, चाहे वो Delhi Police का हो चाहे Army का हो, सभी में। तो लेजर की बात कर लेते हैं तो गुरुजी लेजर में के अलावा इसका जो उप-, हमने उपयोग बताया था, तो उपयोग किसमें किया जाता है? तो कैंसर में और धमनियों में रक्त का जो थक्का बन जाता है उसको हटाने में। पहले बात कर लेते हैं आपका थक्का बनाने में, या रक्त का जब थक्का बन जाता है उस थक्के को हटाने के लिए, रक्त के थक्के को हटाने के लिए। इसके अलावा कैंसर में भी इसका उपयोग किया जाता है। दूसरी बात पथरी के निवारण में, पथरी के निवारण में साथ में लिखते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। Army में भी पूछा गया था पथरी के निवारण में किसका उपयोग किया जाता है, लेजर का उपयोग किया जाता है। खोज किसने की थी? थियोडोर मेमे ने खोज की थी। बात करते हैं धब्बों को दूर करने में भी किया जाता है, किसके? जो त्वचा पे धब्बे बन जाते हैं, त्वचा पर धब्बों को, त्वचा पर जो धब्बे बन जाते हैं, कहीं लग जाती है, लगने के पश्चात जो धब्बे से बन जाते हैं उनको हटाने के लिए आपके लेजर का प्रयोग किया जाता है। लेजर की बात करें, light amplification by stimulated emission of radiation, खोज किसने की थी? थियोडोर मेमे ने। उपयोग रक्त का थक्का हटाने में, कैंसर में, पथरी के निवारण में और त्वचा पर जो धब्बे बन जाते हैं उन धब्बों को हटाने में इसका प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल मोतियाबिंद उपचार में भी इसका किया जाता है, जो आंख का मोतियाबिंद होता है, मोतियाबिंद के उपचार में, मोतियाबिंद के उपचार में भी आपका लेजर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जैसे कई टैटू हो जाते हैं, टैटू को हटाने में भी आपका लेजर का प्रयोग किया जाता है। लिख लीजिए साथ में। आज की Class बड़ी इंपॉर्टेंट होगी आपकी Delhi Police, बीएसटीसी और Army के लिए। बिल्कुल साथ दीजिए एक बार सभी बच्चे अपने अपने अटेंडेंस दर्शा दीजिए। बिल्कुल रोहित, अंकित, सुभाष, सुरेश, रोहित, Army लवर, बिल्कुल आप सभी का स्वागत है army Gurukul army online platform पर। बिल्कुल सर आगे चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया। बिल्कुल अब बात करते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ की। इसकी बात करें, अब बात करेंगे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ।
इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ की बात करते हैं, या इसे इंग्लिश में बोला जाए तो आपको ईसीजी बोला जाता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ या ईसीजी, ठीक है। इसके बारे में भी अध्ययन कर लेते हैं, साथ में लिखते जाइए क्योंकि कम समय में सर्टिफिकेशन और पूरा इंपॉर्टेंट चैप्टर अपना पूरा करेगा। ये उपकरण हृदय के जो आपकी चक्र पेशियां होती है, पेशीय विद्युत परिवर्तनों का रिकॉर्ड करती है। क्या करती है यह उपकरण है जो हृदय चक्र के, तो हृदय आपका चक्कर होता है, उस हृदय चक्र में ये याद रखना आपका जो हृदय चक्र होता है, हृदय चक्र में जो आपका चक्र के अंदर जो पेशी होती है, क्या होती है, जो पेशियां होती है हृदय की, इस पेशीय विद्युत, पेशीय विद्युत परिवर्तनों का रिकॉर्ड करती है, रिकॉर्ड करती है, ठीक है। लिखते जाइए। इसके अलावा बात करते हैं ये हृदय की जो पेशियों की गति को या क्षति को ज्ञान हो जाता है, इससे हृदय की जो क्षति हो जाती है या हृदय की पेशियों की, हृदय के पेशियों की जो क्षति हो जाती है, हृदय की पेशियों की जो क्षति हो जाती है, उस क्षति का भी पता लगाया जा सकता है। जैसे बायां आलिंद, दायां आलिंद, दायां निलय, बायां आलिंद, इनमें से अगर किसी भी आपकी पेशी में अगर रुकावट आ गई या कहीं थकान सी हो गई या कहीं भी अगर उसमें आपका कमजोर हो गया कोई पार्ट, तो उसका भी पता लगाया जा सकता है आपके इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के माध्यम से, ठीक है। बिल्कुल सर, यह था आपका इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ या ईसीजी, ठीक है, ईसीजी मशीन, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ देखा होगा आपने फिल्मों में, ठीक है। जब सीधी हो जाती है तो इंसान की मृत्यु हो जाती है। आपने फिल्मों में देखा होगा जो मशीन लगी होती है जिसमें ये लाइन ऊपर नीचे ऊपर नीचे से होती है, और जैसे ये ऊपर नीचे रहेगी तब तक तो चलता रहेगा, जीव जीवित रहेगा मनुष्य, और जैसे सीधी होगी इंसान मृत्यु हो जाती है। आपने फिल्मों में बहुत बार देखा होगा, तो इसीलिए कहा गया है इंसान को कभी भी सीधा नहीं होना चाहिए, टेढ़ा होना चाहिए। सीधा हो जाएगा तो दुनिया वैसे भी उसका ज़्यादा फायदा उठा लेगी, तो हमेशा इंसान को टेढ़ा होना चाहिए। हमने भैया पहले भी इसमें इसके बारे में पूरी चर्चा की थी। अब इसके बाद में आगे बात करेंगे आपके इलेक्ट्रोकार्डियो के बाद में स्टेथोस्कोप की। किसकी बात करेंगे अब? स्क्रीनशॉट ले लिया। अब बात करेंगे स्टेथोस्कोप की। स्टेथोस्कोप आज की क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट रहेगी सभी के लिए, चाहे वो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आपकी आप बीएसटीसी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप Army की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप Delhi Police की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप ssc gd की तैयारी कर रहे हो, और चाहे आप राजस्थान पुलिस की।
राजस्थान पुलिस की किसी भी एग्जाम की तैयारी करो जिसमें साइंस आएगा उसके लिए आज की Class अति महत्वपूर्ण होगी। जो अभी तक एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं उनके बारे में पूरी चर्चा करेंगे। तो एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर जरूर कर दें। बिल्कुल सर शेयर कर दीजिए एक बार सभी बच्चे, कि आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए। बिल्कुल अब आगे की बात करेंगे स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप के बारे में बात करते हैं जो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो स्टेथोस्कोप के द्वारा क्या किया जाता है? लाले इसके द्वारा हृदय की धड़कन को सुना जाता है। क्या से किया जाता है? हृदय की जो धड़कन होती है, हृदय की धड़कन को सुना जाता है। क्या किया जाता है? जो हृदय की धड़कन होती है उस धड़कन को सुना जाता है। और हृदय की जो धड़कन होती है वो धड़कन कैसी होती है, एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में जरूर बता दें कि हृदय की धड़कन किस प्रकार की होती है या हृदय की धड़कन होती है उसे किस प्रकार से सुना जाता है आपके स्टेथोस्कोप के माध्यम से, और उसकी जो ध्वनि होती है वो कैसी होती है, ये एक बार सभी बच्चे बता दीजिए। बिल्कुल बताते हैं उसकी ध्वनि किस प्रकार की होती है आपकी, लबडब। कैसी होती है? लबडब होती है वो। वो ध्वनि कैसी होती है? लबडब लबडब लबडब, जिस जो बाएं आलिंद दाएं आलिंद जो कपाटों के चिपकने की आवाज होती है वो आपकी होती है, जो स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनी जाती है। ठीक है, बात करें हृदय में एक मिनट में बेहतर बार धड़कता है। ठीक है, तो एक बार धड़कने में लगा समय कितना होगा? तो गुरुजी वो होगा आपका एक मिनट में साठ सेकंड होती है, धड़कता कितने बार? बहत्तर बार, तो जीरो पॉइंट आठ बार, जीरो पॉइंट आठ सेकंड लगती है एक बार धड़कने में। तो जाहिर सी बात है जीरो पॉइंट आठ बहत्तर से गुणा कर लो तो वापस आपकी एक मिनट आ जाएगी। ठीक है, या साठ सेकंड आ जाएगी। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करेंगे जैसे ही हृदय एक बार पंप किया तो एक बार पंप करने में कितने लेगी? सत्रह एम एल रक्त को निकाल देगा एक बार पंप करने में। एक बार पंप करने में सत्रह एम एल, और एक मिनट में कितने बार धड़का? बहत्तर बार। बहत्तर को सत्तर से गुना किया तो लगभग आपका पांच लीटर के लमसम। तो एक मिनट में पांच हजार चालीस ग्राम, मतलब लगभग पांच लीटर रक्त निकाल देता है, पंप कर देता है एक मिनट में आपका हृदय। तो एक मिनट में पांच हजार लीटर को रक्त को पंप कर देता है, तो इसलिए सबसे ज्यादा व्यस्ततम अंग कौन सा हो गया आपका? हृदय हो गया। तो हृदय का आप सदा ख्याल रखिए, इसे खुश रखिए। अगर ये नाराज हो गया तो आपकी जिंदगी से नाराज हो बैठोगे आप। तो इसको सदा खुश रखिए, ये खुश रहेगा तो आप भी खुश हो, अगर ये खुश नहीं रहा तो आप भी खुश नहीं रहोगे। ठीक है, बिल्कुल सर, ले लीजिए एक बार इसके शॉट। इसके अलावा बात करेंगे अब आगे स्फिग्मोमैनोमीटर की।
अगली बात करते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर की, इसकी बात करते हैं, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो इसके द्वारा क्या किया जाता है? रक्तचाप का माप किया जाता है। किसका? रक्तचाप का, रक्तचाप का माप क्या किया जाता है लाडले? रक्तचाप का माप किया जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहेगा आज का। रक्तचाप का माप किया जाता है। साथ में लिखते जाइए, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है हृदय की धड़कन सुनने में, रक्तचाप में, या फिर आपके मस्तिष्क का विवरण में, या इनमें से कोई नहीं। ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है आपका army में, तो रक्तचाप में। इसके अलावा अब बात करते हैं ऑटोक्लेव की। ऑटोक्लेव की, तो ऑटोक्लेव के बारे में भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो इसका उपचार काम में आने वाले जो उपकरणों में इसका रख रखाव या रोगाणु रहित बनाने में, जो उपकरण होते हैं उपकरणों को रोगाणु रहित बनाने में, उपकरणों को रोगाणु रहित बनाने में, रोगाणु रहित बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? आपके ऑटोक्लेव का प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल लिख लीजिए एक बार। इसके बाद में बात करेंगे आपके आगे परखनली शिशु की। लिख लिया? बिल्कुल सर। अब बात करेंगे आगे परखनली शिशु की बात करते हैं। इससे भी एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया आपके army में, ठीक है, और साथ ही Delhi Police में। अब इनकी बात कर लेते हैं एक बार सभी बच्चे। बिल्कुल, तो गुरुजी जो आपके परखनली शिशु इस तकनीक में जो अंडाणु और शुक्राणु का कृत्रिम रूप से या परखनली के माध्यम से रखकर निषेचित किया जाता है। किसके माध्यम से? जो पर-, परखनली शिशु के माध्यम से। माध्यम क्या होता है इसमें? परखनली होता है। इसके माध्यम से इसमें रख के आपके जो आपका तकनीक में अंडाणु और शुक्राणु को कृत्रिम माध्यम से, किसको? अंडाणु और शुक्राणु को, अंडाणु व शुक्राणु को इसके माध्यम से, कृत्रिम माध्यम से, कृत्रिम माध्यम से रखे परखनली में रखा जाता है, ठीक है, बिल्कुल सर। और परखनली में रखकर निषेचित करवाया जाता है। जब रख दिया जाता है तो फिर उसके बाद में रखने के पश्चात यहाँ पे जब निषेचित किया जाता है।
निषेचित या फर्टिलाइजेशन या निषेचन करवाया जाता है आपके परखनली शिशु में। जो या परखनली में रखे, जिसे परखनली शिशु कहा जाता है, जो शिशु होता है उसको निषेचित करवाया जाता है। निषेचित करवाने के बाद परिवर्तित भ्रूण है, जब जब परिवर्तित प्रक्रिया में क्या होता है, परिवर्तन प्रक्रिया में जबकि ये आपकी जो परिवर्तन की प्रक्रिया होगी, इस परिवर्तन की प्रक्रिया में भ्रूण जब 32 कोशिकाओं का बन जाता है, भ्रूण कितना, 32 कोशिका, 32 सेल्स, भ्रूण जब 32 कोशिकीय बन जाता है तब इसे स्त्री के गर्भाशय में स्थापित किया जाता है। 32 कोशिकीय होने के पश्चात ऐसे स्त्री के गर्भाशय में 32 कोशिकीय हो गया, उसके पश्चात जैसे आपको होने के पश्चात गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। ठीक है, परखनली अंडाणु शुक्राणु को कृत्रिम माध्यम से परखनली माध्यम में रखे निषेचित करवाया जाता है। निषेचन करने के पश्चात जब परिवर्तित प्रक्रिया कंप्लीट हो जाती है, उसमें जब भ्रूण बत्तीस कोशीय बन जाता है तब स्त्री के गर्भाशय में इसे स्थापित कर दिया जाता है। और स्त्री के गर्भाशय में स्थापित कर देने के पश्चात जो उत्पन्न होने वाली संतान होती है, जब उत्पन्न संतान होती है उसे परखनली शिशु कहा जाता है। स्थापित करने के पश्चात उत्पन्न भ्रूण या शिशु, उत्पन्न जो भी भ्रूण होगी वो परखनली शिशु कहलाएगी। क्या कहलाएगी? परखनली शिशु। ठीक है, ध्यान में रखना, एग्जाम में पूछा जाता है, इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे भी ध्यान में रखना कि परखनली शिशु क्या होता है। परखनली शिशु गुरुजी परखनली में के माध्यम से होता है, जिसमें आपके अंडाणु और शुक्राणु को कृत्रिम माध्यम से निषेचित करवाया जाता है आपके परखनली में रखे, और जब परिवर्धन की प्रक्रिया कम होती है उस समय जब भ्रूण बत्तीस कोशिकीय हो जाता है तो स्त्री के गर्भाशय में इसे स्थापित कर दिया जाता है, और जब उत्पन्न जो भ्रूण होगा उसे परखनली शिशु कहा जाएगा, या उत्पन्न संतान परखनली शिशु कहलाती है। ठीक है, बिल्कुल लिख लीजिए एक बार, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसके आगे की बात करेंगे आज। बिल्कुल लिख लीजिए एक बार, अब आगे की बात करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया जी बिल्कुल। अब बात करें क्लोन निर्माण की, इसकी बात करेंगे, क्लोन निर्माण की बात करते हैं। ठीक है सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल अभी बात कर लेते हैं। अब क्लोन के निर्माण की बात करते हैं, तो क्लोन निर्माण में सबसे पहले बात करते हैं जीव, एक सारणी बना देते हैं, जिस प्रकार पहले जीव रखेंगे और फिर क्लोन का नाम रखेंगे।
क्लोन का नाम साथ में लिखते जाइए क्योंकि आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा और बाद में साथ में आगे लिखेंगे वर्ष, आप भी लिख लीजिए साथ में। क्लोन की, फिर क्लोन के साथ में आप जो अभी हमने देखा था क्लोन का निर्माण कर रहे थे हम, या क्लोन निर्माण की प्रक्रिया बात कर रहे थे। क्लोन निर्माण में सबसे पहले बात करते हैं, आप हमने यहाँ पे रखा था जीव, जीव के बाद में क्या रखा था आपके क्लोन नाम, फिर लास्ट में लिखा था हमने वर्ष। ठीक है, ऐसा भी तो लिखा था हमने। अब इनके निर्माणों की बात कर लेते हैं। ठीक है सर, बिल्कुल बात करेंगे इसमें सबसे पहले मेंढक की। इसकी बात करेंगे मेंढक की। मेंढक की बात कर लेते हैं तो मेंढक में बात करेंगे तो मेंढक का जो क्लोन था उसका नाम नहीं था और उन्नीस सौ इक्यावन में से किया गया था। तो किया गया था इक्यावन में से मेंढक का क्लोन बनाया गया था जिसे नाम नहीं दिया गया था। उसके अलावा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, एग्जाम में भी बहुत बार पूछा गया है, इलेवन ट्वेल्थ में भी पूछा गया है, भेड़ का क्लोन तैयार किया गया था किसे, भेड़ का। और भेड़ का जो क्लोन तैयार किया गया था उसका नाम दिया गया था डोली भेड़। क्या नाम दिया था? डोली भेड़ दिया गया था। हालांकि इसका वर्ष कभी नहीं पूछा गया था, पर आप ध्यान में रखना उन्नीस सौ छियानवे में इसका डोली भेड़ का वर्ष दिया जाएगा जब इसका क्लोन तैयार किया गया था। और इसके अलावा बात करते हैं आपकी बिल्ली का, इसकी बात करेंगे, आगे बात करेंगे अपन बिल्ली की बात कर लेते हैं सर। और बिल्ली की जो क्लोन थी, बिल्ली की जो क्लोन तैयार की गई थी उसका नाम कॉपीकेट था। क्या था? कॉपीकेट नाम दिया गया था। और वो सन कौन सी थी कॉपीकेट की? दो हज़ार एक। क्या थी? दो हज़ार एक थी। ठीक है, इसके अलावा और किसका किया गया था? लाड़े चूहा का भी किया गया था। और किसका किया गया है? घोड़े का भी किया गया है, घोड़े का भी बनाया गया है। और घोड़े के अलावा और किसका बनाया गया आपके रिसस बंदर का, जिसमें अरज कारक की खोज की गई थी, रिसस बंदर की भी। ठीक है, चूहा का कब बनाया गया? चूहा की जो सन थी वो दो हज़ार दो थी। कौन सी थी? दो हज़ार दो। घोड़े का दो हज़ार तीन था। घोड़े का कौन सा सन था? दो हज़ार तीन में घोड़े का जो बनाया गया था, परकली जो क्लोन बनाया गया था। और इसके अलावा बात करते हैं आपके मक्का का रिसस की, दो हज़ार में मक्का का रिसस दो हज़ार में इसका क्लोन बनाया गया था। तो साथ में लिखते जाइए, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं।
लिख लीजिए एक बार, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मेंढक का उन्नीस सौ इक्यावन में। बात करते हैं भेड़ का, भेड़ का पूछ लिया जाता है तो भेड़ का डोली भेड़ थी उन्नीस सौ छियानवे में क्लोन तैयार हुआ। बिल्ली का कॉपी के नाम दिया गया था 2001 में, चूहे का 2002 में, घोड़े का 2003 में और रिसस बंदर का 2000 में क्लोन या तैयार हुआ था या निर्माण किया गया था। लिख लीजिए एक बार, लिख लिया? बिल्कुल सर। परखनली के बारे में बहुत एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे आपको करवा देंगे, वापस आपको वापस देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कहीं पर भी। बिल्कुल लिख लिया एक बार, बिल्कुल सर। अब आगे की बात करते हैं इस परखनली के बारे में। तो विश्व की प्रथम परखनली शिशु, विश्व की प्रथम, बताइए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में, आपका एक क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछा गया था, भारत जो विश्व की प्रथम परखनली शिशु, बताइए देखिए कमेंट सेशन में। बिल्कुल Louise Joy Brown, Louise Joy Brown ये आपकी जो विश्व की प्रथम परखनली शिशु है, ठीक है। विश्व की प्रथम परखनली शिशु लुइस, लुइस जॉय ब्राउन है, तथा भारत की प्रथम परखनली शिशु वो भी बता दीजिए। तो एक बार कमेंट सेशन में एक बार भारत का भी बता दीजिए। देखें देखते हैं इसका सबसे पहले कौन बताता है भारत की प्रथम परखनली शिशु, उसका नाम। तो विश्व की प्रथम परखनली शिशु थी उसका नाम था लुइस जोई ब्राउन, और भारत की प्रथम परखनली शिशु थी उसका नाम क्या था? बिल्कुल साथ दीजिए एक बार, बिल्कुल दुर्गा अग्रवाल, बिल्कुल राइट ऑप्शन है दुर्गा अग्रवाल। दुर्गा अग्रवाल इसका राइट ऑप्शन होगा। लिख लीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके। विश्व का प्रथम परखनली शिशु लुइस जोय ब्राउन और भारत की प्रथम परखनली शिशु का नाम दुर्गा अग्रवाल था। लिख लीजिए।
बिल्कुल लिख लीजिए एक बार, क्यों आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा सभी के लिए। बिल्कुल सर, दोनों एग्जाम में पूछे गए आपके। ये परखनली शिशु का आपका जो पिछला पेपर हुआ था army का, उसमें पूछा गया था, और तेरह और चौदह की जो भर्ती हुई थी उसमें भी ये सेंटर में, सेंटर की जो भर्ती हुई थी उसमें ये army में पूछा गया था। ठीक है, बिल्कुल सर। तो आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहा, सभी बच्चे आज की इस सेशन को शेयर कर दीजिए, आज की साइंस इंपॉर्टेंट क्लास को, और आने वाले army की वैकेंसी उसके लिए अति महत्वपूर्ण होगी। और Delhi Police का आपका जो जल्द ही एग्जाम आने वाला है, Exam date भी आ चुकी है और एमटीएस की भी Exam date आ चुकी है, तो सभी बच्चे कमर कस लीजिए। और एसएससी सीपीओ की भर्ती आ चुकी है, तो बहुत सी वैकेंसी आपके सामने है। एग्जाम आपके दिसंबर से पहले पहले सबके हो जाएंगे, क्योंकि जनवरी में आपके जो होने वाले चुनाव है उसके अनुसार, तो जैसा कि माना जाता है कि चुनाव से पहले पहले आपके सारे एग्जाम हो जाएंगे, तो बहुत मोटी वैकेंसी रहेगी आप सभी के लिए, वो सारी वैकेंसी आ जाएगी। उसके बाद में चुनाव होने के बाद में कोई वैकेंसी नहीं आएगी, क्योंकि नई सरकार बन जाएगी तो चार साल तक कोई वैकेंसी नहीं निकालेगी। तो सभी बच्चे कमर कस लीजिए, आपके पास समय बहुत कम बचा है। और इसी के बीच आपके इस बीच के बाद में सुबह सात पंद्रह बजे जरूर जुड़ जाइए ब्रह्मास्त्र सीरीज है, और आठ बजे मैथ्स की क्लास है। ये बीच आपके क्लास के बीच से इजाजत लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।